ये मैंने एक पुराना अंडरवेयर लिया है, इसको हम यूज़ कर कर बहुत ही सुंदर और कंफर्टेबल ब्रा बनाएँगे। इसकी जगह हम पुरानी टी-शर्ट भी यूज में ले सकते हैं, उससे भी हम ब्रा बना सकते हैं। तो दोस्तों मेरे पास फ़िलहाल टी-शर्ट उपलब्ध नहीं थी, तो मैंने सोचा आज इससे ही आइडियाज़ दे सकते हैं और इससे हम बता सकते हैं कि किस तरीके से हम बत्तीस और तीस की ब्रा का साइज़ है वो बनाएँगे। तो यहाँ से ये जो कपड़ा होता है ये कंफर्टेबल होता है, स्टिचेबल होता है। तो दोस्तों प्लीज़ आप ये मत बोलना कि अंडरवेयर से कोई ब्रा बनाते हैं क्या, मैंने सिर्फ आपको आइडियाज़ दिया है। इस तरीके से आप किसी और कपड़े से भी बना सकते हो। कहीं आप कमेंट करके ये बोलो कि मैम अंडरवेयर की ब्रा बनाई हुई कौन पहनता है, मैंने सिर्फ आपको एक आइडियाज़ दिया है किस तरीके से आप किसी भी कपड़े के अंदर, जैसे टी शर्ट हो, लवर हो या फिर कोई एक्स्ट्रा कपड़ा आपके पास में पड़ा हो, उसके अंदर से आप इस तरीके से स्टिचेबल कपड़ा निकाल सकते हो। और ऐसे जैसे मैं इसके अंदर से कपड़े को निकाल रही हूँ वो आप निकाल के किसी भी कपड़े से आप बना सकते हो। जैसे समीज होती है या फिर टी शर्ट होती है या फिर मैक्सी होती है, तो उससे भी हम ये इजली तरीके से ब्रा बना सकते हैं। बस दोस्तों मैं सिर्फ आपको एक आइडियाज़ दे रही हूँ, आप कल को ये मत बोलना कि मैम इस तरीके से अंडरवेयर से बनाई हुई ब्रा कोई पहनता है क्या। तो इससे वो आपको मैंने पहले ही बता दिया दोस्तों, क्यों मेरे पास टी शर्ट उपलब्ध नहीं थी, तो मैंने सोचा इससे ही आज आइडियाज़ लेकर और सुंदर सी ब्रा बनाएँगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने पूरी को cutting कर लिया, इलास्टिक अलग कर लिया, बाकी इस तरीके से मैंने पीसीज है वो निकाल, इसके अंदर से हम चोर्स पीसीज निकाल लेंगे और जो नीचे की साइड फोल्ड किया है वो पट्टी हम अलग करेंगे। यहाँ से हमें सात इंच लंबी और सात इंच चौड़ी लेनी है। तो ये हमारी ब्रा की साइज है वो तीस और बत्तीस की बनकर तैयार होगी। इसको हम तीस और बत्तीस आसान से डाल सकते हैं। तो इस तरीके से देखो ये चार पार्ट हो गए हैं यहाँ से। अब हमें क्या करना, इस साइड से हम अलग से इसको काट लेते हैं ताकि हमारे पार्ट अलग-अलग हो जाए। तो यहाँ से दोस्तों मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में हमें नीचे की साइड देखो यहाँ से हमें तीन इंच पे निशान लगाना है। इस तरीके से तीन इंच पे लगा लेते हैं। ऊपर की साइड भी हमें तीन इंच पे निशान लगाना है। इस तरीके से इसके सीध में निशान लगाएंगे। फिर यहाँ से दोस्तों हम इसकी cutting कर लेंगे। तो यानी मैं इसको काट लिया, ये हमारे चार पार्ट है वो अलग-अलग कट हो गए हैं। ये देखो इस तरीके से यहाँ हम इसके ऊपर सिलाई करेंगे। सिलाई भी आपको दिखाऊंगी किस तरीके से हमें सिलाई कर कर इसको कवर करेंगे। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ दोस्तों video को बिना स्किप किए आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपको लास्ट तक अच्छे से cutting एंड stitching ब्रा की बिल्कुल ही आसान तरीके से सिखाऊंगी। तो इस तरीके से जो नीचे की पट्टी होती है अंडरवेयर की, उसको फोल्ड की, उसको हम इस तरीके से कट कर लेते हैं। जो हमारी ब्रा के ऊपर पट्टी होती है वो ये पट्टी लग जाएगी, हमें इसको फोल्ड करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे और इसको हम फोल्ड कर कर लगा देंगे।
ये देखो इस तरीके से। और जो हमारा इलास्टिक होता है वो बरा के जो अंडरवेयर का इलास्टिक था उसको हम कट करके बरा के नीचे साइड जहाँ पे इलास्टिक आता है वहाँ पे हम इसको अटैच कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, जो हमारे चार पीसेस थे उसको हम सिलना शुरू कर लेते हैं और इनको सील लेते हैं। इस तरीके से हमें चारों के ऊपर अच्छे से सिलाई से इसको कवर करना है। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में इसे शेयर करें ताकि हर एक दोस्तों के पास में ये वीडियो पहुँच सके और दोस्त इस तरीके से घर पे अपने लिए सुंदर सुंदर बरा है वो किसी भी कपड़े से इजीली बना सकते हैं। दोस्तों, सिर्फ मैंने ये आपको एक आइडियाज़ दिया है कि हम किसी भी कपड़े से घर पे इजीली तरीके से हम बरा भी बना सकते हैं। इस तरीके से सिर्फ मैंने ये दिया है कि मेरे पास उपलब्ध नहीं था, फिर से आपको एक बार बोल रही हूँ, इसलिए मैंने ये अंडरवेयर का यूज़ किया है। तो इस तरीके से मैंने चारों को सील लिया है। अब एक दूसरे के ऊपर रखेंगे हम इस तरीके से देखो, और बीच के अंदर हम वो डोरी लगाएंगे जो हमने लंबी ये वाली डोरी है, इसको यहाँ पे लगाएंगे बिल्कुल इसके सीध के ऊपर। यहाँ से इसको रखेंगे और ऊपर इसके सिलाई करेंगे। दोस्तों यहाँ से इस तरीके से बिल्कुल कॉर्नर पे हमें सिलाई लगानी है ध्यान से। ये देखो यहाँ तक मैंने इसको सिलकर सीधे के ऊपर उल्टा रखना है, फिर हम सिलाई कर कर इसको कवर करेंगे। दूसरा पीस है वो भी हम इसी तरीके से रखेंगे और ऐसे ही हम सिलाई कर कर इसको भी तैयार करेंगे। तो दोस्तों आप इसको जैसे समीज होती है, banyan होती है, टी-शर्ट होती है, या फिर और एक्स्ट्रा कपड़ा होता है आपके पास में, या फिर कोई मैक्सी होती है, या फिर छोटे बच्चे की ड्रेसेस होती है, जो कपड़ा कंफर्टेबल और स्टिचेबल कपड़ा होता है उससे आप इजली तरीके से इस तरीके से सुंदर सी ब्रा बना सकते हो और बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी ब्रा है वो हमारी बनकर तैयार होगी। क्योंकि दोस्तों ये गर्मी के लिए बहुत ही कंफर्टेबल रहती है। अभी गर्मी का टाइम चल रहा है और अभी तो कुछ ही दिनों में बहुत तेज़ गर्मी आने वाली है, तो इससे बेटर हम पहले ही बना के रख लेते हैं। इससे हमें खाज खुजली भी नहीं होती है, बहुत ही कंफर्टेबल, और ये पसीने को भी सोख लेती है। तो इस तरीके से यहाँ से मैं अब इसको ऊपर की साइड फोल्ड कर कर सिलाई लगाऊंगी। एक दोनों पीसेस को मैंने सील लिया है। अब यहाँ से हम इसको सिलाई से कवर कर लेते हैं। दोस्तों बहुत ही अच्छी ब्रा बनकर तैयार होगी है, देखना बिल्कुल ही कम समय में, और देखो कितना अच्छा आइडिया है। आप किसी भी कपड़े से इजीली इसको बना सकते हो। तो दोस्तों अगर आप इसे बनाना चाहते हो तो आप भी इसको पूरे वीडियो को ज़रूर देखें और आप इसको ज़रूर बना सकते हो, बिल्कुल ही ईजिली है। अब हम ये पट्टी को फोल्ड करेंगे, यहाँ पे लगाएंगे। देखो अगर हम ज़्यादा ऊपर तक लगानी है तो बड़ी पट्टी लेंगे, अगर हमें छोटी लगानी है तो इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और यहाँ तक हम इस पट्टी को रखेंगे और सिलाई से इसको कवर करेंगे इस तरीके से। दूसरी साइड भी हम पट्टी को रखेंगे और इसके ऊपर भी हमें ऐसे ही सिलाई से इसको कवर करना है इस तरीके से। दोस्तों ये थोड़ी सी पट्टी हमें खुली इसलिए रखनी है, लगभग आधा इंच या एक इंच भी, आधा इंच ले सकते हैं ताकि हम बीच के अंदर से बरा को डालते हैं तो इसकी जो जॉइंट है वो ऐसे खुली खुली रहेगी तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगी। अब यहाँ पे नीचे की साइड हम इलास्टिक को लगा देंगे। इसको हम बीच साइड ले लेते हैं। जहाँ पे मैंने पट्टी लगाई है उस साइड पहले हम निशान लगा लेते हैं, इसको यहाँ पे रखेंगे, फिर एक्स्ट्रा यहाँ से हम इसको सिलाई से कवर करेंगे। तो इलास्टिक को हम नीचे की साइड से इस तरीके से अटैच कर लेंगे। अगर दोस्तों आप इस तरीके से अंडरवेयर से बरा नहीं बना रहे हो तो आपके सबसे बेटर रहेगा, जैसे आपको टी-शर्ट से बनानी है तो ये जो अंडरवेयर का इलास्टिक होता है वो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये इलास्टिक हमारे अच्छे काम में आ जाता है, तो इसको हम नीचे की साइड है बरा के और ऐसे हम अटैच कर सकते हैं। अब एक सिलाई हम ऊपर की साइड लगाएंगे इस तरीके से, ताकि ये बहुत ही मजबूत बनकर तैयार हो जाएगी। इस तरीके से देखो फ्रेंड्स, ये हमारी बरा बनकर तैयार होगी, बहुत ही अच्छी। तो दोस्तों इस तरीके से देखो, मैंने पहले भी काफ़ी वीडियो अपलोड किए हैं बरा के, वो बहुत अच्छे थे। सभी दोस्तों ने हमें बहुत सपोर्ट किया उस बरा के ऊपर कि बहुत अच्छी बनाई है मैम, हमें और भी सिखाएं, बत्तीस की तीस की, इस तरीके से काफ़ी कमेंट भी आए थे। तो आज फिर मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी तीस और बत्तीस की साइज़ की बरा है वो बना रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस पट्टी को सेम जहाँ पे मैंने cutting करके सिलाई की थी उसके सीध में यहाँ से हम पट्टी को रखेंगे और सिलाई से इसको कवर कर देंगे। यहाँ से देखो ये मैंने पट्टी को रखा है और सिलाई से कवर कर दिया है। दोनों साइड में दोस्तों हमें ऐसे ही सिलाई कर कर पट्टी को अटैच करना है। तो यहाँ से मैंने इसको अटैच कर दिया है, देखो आपको दिखा देती हूँ, देखो कितनी अच्छी लग रही है। दोनों साइड से मैंने सिलाई से इसको कवर कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको उल्टा कर कर एक सिलाई यहाँ पे लगा देंगे और इसके साथ ही हमारी ये सुंदर सी बरा है वो बनकर तैयार हो गई है। तो दोस्तों ये बरा आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमें एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। और दोस्तों ऐसे ही जुड़े रहें आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।